नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने सब यूजर के लिए किस तरह से एक नया रोल क्रिएट कर सकते हैं, साथ ही साथ आप अपने रोल्स को किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। तो चलिए आइए बिना देर के हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे पहले से ही ST Digital के डैशबोर्ड को लॉगिन कर रखा है। अब जब मैंने यहाँ पे अपने ST Digital के डैशबोर्ड को लॉगिन कर रखा है तो मैं अपने कर्सर को लेफ्ट साइड में ले जाता हूँ, जहाँ मुझे एक ऑप्शन मिलता है यूजर मैनेज का। तो जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि मुझे यहाँ पे एक रोल क्रिएट करना है, तो रोल क्रिएट करने के लिए हमें यूजर मैनेज वाले इस ऑप्शन पे क्लिक करना होता है। तो हम यहाँ पे यूजर मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही मैंने यूजर मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, अब देखिए यहाँ पे हमें दो ऑप्शन दिखाई देते हैं। पहला ऑप्शन है सब यूजर मैनेज और दूसरा ऑप्शन है Roles Manage. तो हमें यहाँ पे Roles Manage वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होता है। जैसे ही मैंने Roles Manage वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे रोल्स के नाम से एक नया पेज ओपन हो गया। रोल्स क्रिएट करने के पहले या रोल्स ऐड करने के पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप अपने अलग अलग क्लाइंट के लिए यानी अलग अलग सब यूजर के लिए अलग अलग रोल क्रिएट कर सकते हैं अपने क्लाइंट के नेम के साथ। और अगर आप चाहें तो अपने सभी यूजर के लिए एक डिफॉल्ट रोल भी तैयार कर सकते हैं, जो कि आप आने वाले या जुड़ने वाले सभी यूजर में एक डिफॉल्ट रोल को अप्लाई करवा सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे एक डिफॉल्ट रोल आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ। तो डिफॉल्ट रोल क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे सिंपली ऐड रोल वाले टैब पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने ऐड रोल्स वाले टैब पे क्लिक किया, आप देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमसे हमारे रोल का नेम पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जो रोल का नेम होगा ये आप अपने क्लाइंट के नेम के अनुसार भी रख सकते हैं, या आप चाहें तो अगर आप डिफॉल्ट रोल बना रहे हैं तो आप यहाँ पे अपने कंपनी के नेम से भी डिफॉल्ट रोल बना सकते हैं। तो हम यहाँ पे एक डिफॉल्ट रोल बना रहे हैं। तो डिफॉल्ट रोल बनाने के लिए मैंने पहले से ही एक नाम तैयार रखा है, मैंने इसे यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब जब मैंने यहाँ पे नेम लिख दिया है तो अब बारी आती है परमिशन देने की। परमिशन का मतलब होता है कि हम यूजर को क्या क्या करने की परमिशन दे रहे हैं, यानी कि जो जो यहाँ पे परमिशन हम देंगे वह यूजर अपने डैशबोर्ड में उन परमिशन को एक्सेस कर पाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहला जो परमिशन होता है वो होता है पेमेंट रिक्वेस्ट का। तो मैं यहाँ पे अपने यूजर को पेमेंट रिक्वेस्ट और एडिट करने का भी ऑप्शन देना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे दोनों पे टिक कर दिया है। इसके बाद जो दूसरा ऑप्शन होता है वो होता है रिलीज का।
तो अपने यूजर को मैं ऑडियो को रिलीज करने, एडिट करने, ऐड करने और साथ ही साथ डिलीट और व्यू करने का भी परमिशन देना चाहता हूं। तो मैंने सभी ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद बारी आती है सेटिंग्स की। तो मैं यहाँ पे अपने यूजर को सेटिंग का भी ऑप्शन देना चाहता हूं, तो मैंने सेटिंग वाले लिस्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद बारी आती है वीडियो रिलीज की। तो मैं अपने यूजर को video release, list add, edit, delete और व्यू करने का भी ऑप्शन देना चाहता हूं। तो मैंने यहाँ पे सभी ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद बारी आती है यूट्यूब रिक्वेस्ट की, जिससे कि यूजर अपने चैनल को व्हाइट लिस्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने क्लेम को रिलीज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दोनों ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सारे ऑप्शन को क्लिक कर दिया है। मैंने यहाँ पे नेम भी लिख दिया है और साथ ही साथ परमिशन को भी क्लिक कर दिया है। तो अब हमारा ये जो रोल है वो तैयार है। अब इसे सेव करने के लिए हम अपने कर्सर को नीचे लाते हैं। यहाँ पे देखिए कॉर्नर में राइट साइड में आपको एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का। तो इसे फाइनल सबमिट करने के लिए यानी सेव करने के लिए हम इस सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हमने सबमिट वाले टैब पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए न्यू रिकॉर्ड एडेड सक्सेसफुली के नाम से एक नोटिफिकेशन आया और देखिए हमारा रोल जो है वो बनकर तैयार हो गया है। इन फ्यूचर अगर आप चाहें तो इसे अपने अनुसार एडिट भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसे डिलीट भी कर सकते हैं, ये डिपेंड करता है आप पे। तो इसी तरह से हम अपने सब यूजर के लिए एक रोल क्रिएट करते हैं और इसे मैनेज भी करते हैं। तो आशा करता हूं आज आप लोगों को हमारे इस वीडियो से सब यूजर के लिए Roles Create करना और मैनेज करना आ गया होगा। इसी तरह के नए नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगली वीडियो आने तक जय हिंद, जय भारत।